ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको नए साल की भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूंगा। यह राशियां लगभग ज़्यादातर बहुत ही शुभ रहने वाली हैं। इन राशि के जो व्यक्ति हैं, स्त्री हैं, पुरुष हैं, उनका भाग्य बहुत ही अच्छा रहने वाला है। देखो, जब भी नया साल आने वाला होता है, सबके मन में एक जिज्ञासा होती है कि आने वाला साल हमारा कैसा रहेगा। जो बीत चुका है उसके बारे में सभी जानते हैं, लेकिन आने वाले साल के लिए मन में विशेष जिज्ञासाएं होती हैं। क्या धन प्राप्ति के लिए, संतान के लिए, कैरियर के लिए समय आने वाला कैसा रहेगा। तो दोस्तों, आज मैं आपको कुछ ऐसे उपाय बताऊंगा जिनको आपको रेगुलर करना है और साथ ही भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी भी दूंगा। कौन-कौन सी राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। देखो, अनुमान एक राशि के हिसाब से है, ये कुंडली के हिसाब से नहीं है। इसमें से हो सकता है कुछ के लिए परफेक्ट बैठे भाग्य राशिफल और कुछ के लिए सही नहीं बैठे। तो ये नाम के हिसाब से राशिफल है, बाकी आप कुंडली भी चेक करा सकते हैं। दोस्तों, जब भी नया साल शुरू हो तो आप हमेशा प्रत्येक अपने मन में, प्रत्येक व्यक्ति, स्त्री पुरुष, जातक जातका सभी अपने मन में ये सोचते हैं जब भी साल शुरू होने वाला होता है कि क्या हमारे लिए ये साल शुभ रहेगा, क्या इस साल में हमें कामयाबी मिलेगी, क्या कैरियर बहुत अच्छा रहेगा, या फिर कर्ज चढ़ेगा, या बीमारी कैसी रहेगी, स्वास्थ्य कैसा रहेगा। अनेकों प्रकार के विचार होते हैं, लेकिन ध्यान आपको करना है। नया साल है तो आपको कुछ नया भी करना है। अपने मन में आत्मविश्वास को प्रबल रखना है और भगवान की शरण में जाना है। कुछ ऐसे उपाय हैं जो अपने रूटीन में नियमित रूप से आपको शामिल करने हैं, इससे आपका भाग्य चमकेगा। सबसे पहला है सूर्यदेव को अर्घ देना। सूर्यदेव को अगर आप प्रतिदिन अर्घ देते हैं तो इससे सरकारी नौकरी, पुत्र प्राप्ति व व्यापार के अच्छे योग शुरू हो जाते हैं। जिनकी कुंडली में सूर्य अच्छे हों, शनि अच्छे हों, गुरु अच्छे हों, वह योग बहुत बड़ा योग माना जाता है और ऐसे जातक जातका हर प्रकार के कार्यों में सफलताएं हासिल करते हैं। पहला आपको सूर्यदेव को अर्घ देना है प्रतिदिन। दूसरा है प्रत्येक शनिवार की शनिवार को शनिदेव को तेल का अभिषेक अर्पण करें। शनिदेव का तेल से अभिषेक करें, उनके सामने दीपक जलाएं और काले तिल और गुड़ के लड्डू बना करके शनिदेव को अर्पण करें। पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला करके सात परिक्रमा दिया करें। प्रत्येक शनिवार का यह नियम बना लेना है। प्रत्येक गुरुवार के दिन ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम सह गुरुवे नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है और भगवान विष्णु के सामने दीपक जला करके एक लोटे में थोड़ी सी हल्दी डालनी है, चने की दाल डालनी है, हाथ में चने की दाल लेकर के आपको प्रत्येक गुरुवार को अपनी इच्छा बोल करके भगवान के सामने बृहस्पतिवार की कथा का श्रवण करना है। ओम ग्राम ग्रीन गुरु से गुरुवे नमः इस मंत्र का जाप करना है और वो जल केले के वृक्ष पर चढ़ा देना है। यह नियम बना लेना है। साथ ही प्रतिदिन भगवान शिव का अभिषेक भी प्रारंभ कर देना है। इससे आपकी किस्मत बदलेगी। सबसे पहली जो राशि है वह है मेष राशि। दोस्तों, यह भाग्यशाली राशियों में से है। इस राशि का योग बहुत ही अच्छा है। मान सम्मान, पुत्र धन के योग, हर प्रकार की इच्छा पूरी होगी। दूसरी है वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों को विशेष लाभ मिलेगा। यह दूसरी भाग्यशाली राशि है और बेहद ही लाभान्वित रहने वाली है। तीसरी है मिथुन राशि। इस राशि का योग बहुत ही अच्छा है। शीघ्र विवाह के योग बनेंगे, संतान का सुख मिलेगा, गृहस्थ जीवन में खुशहाली आएगी और धन प्राप्ति के बहुत ही अच्छे योग हैं। अगली जो राशि है भाग्यशाली वह है सिंह राशि। सिंह राशि का योग बहुत ही अच्छा है। आने वाले समय में इस राशि को विशेष सफलताएँ मिलने वाली हैं। कैरियर से संबंधित हो या व्यापार से संबंधित या संतान से संबंधित, आपको प्रत्येक क्षेत्र में सफलता ही सफलता मिलेगी। आने वाला समय आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। उसके बाद में है कन्या राशि। कन्या राशि वालों को विशेष लाभ मिलेगा। कन्या राशि बहुत ही शुभ रहने वाली है। इस राशि का समय बहुत ही अच्छा है। जिस प्रकार से कुंभ राशि का योग है, उसी प्रकार से कन्या राशि का भी योग है। कन्या राशि के मान सम्मान बढ़ेगा। परिवार में किसी बात को लेकर के अनबन चल रही थी तो वो दूर होगी। स्वास्थ्य में आपका विशेष लाभ सुधार आएगा अगर कोई परेशानी चल रही है। साथ ही गया हुआ पैसा, बहुत से लोग इस चीज़ से बड़े परेशान दुखी रहते हैं। कर्ज बढ़ जाता है, पैसा कमाते हैं, पैसा आता है, वैसे ही बर्बाद हो जाता है। तो इस राशि का योग बहुत अच्छा है। अब आपके जीवन में खुशी आने वाली है। उसके बाद में वृश्चिक राशि जो बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है, उस राशि का योग बहुत अच्छा है, आपको विशेष सफलता मिलेगी और जीवन में आ रही सारी परेशानियाँ, सारे दुख दूर होंगे। वृश्चिक राशि के बाद में धनु राशि, धनु राशि का योग बहुत अच्छा है। देवगुरु बृहस्पति की शुभ दृष्टि, साथ ही शनि का सहयोग, सूर्यदेव की शुभ दृष्टि जो आपको बेहद ही भाग्यशाली बनाएँगी। साथ ही आपको उपाय जरूर करने हैं जो उपाय मैंने आपको बताए। सोमवार के दिन भगवान शिव का अभिषेक करना है और शनिवार को पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला के परिक्रमा करनी है। इससे क्या होता है कि कुंडली में अगर कोई दोष हो, जैसे पितृ दोष है, काल सर्प दोष है, तो वह दोष दूर हो जाते हैं। तीसरा जो उपाय है वह गौ माता की पूजा। आप नियम बना लीजिए, जब भी किचन में आपके पहली रोटी बने तो वह गौ माता के नाम की बने। प्रतिदिन आपको एक रोटी और उस पर गुड़ रख करके गौ माता को खिलाना प्रारंभ कर देना है। इससे गौ माता का आशीर्वाद प्राप्त होगा। अगर आपको कामयाबी चाहिए, धन चाहिए, सफलता चाहिए, तो गौ माता की शरण में आपको जरूर जाना है। जो व्यक्ति नियमित रूप से गौ माता की पूजा करते हैं उन पर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की विशेष कृपा बनी रहती है। वो व्यक्ति हर प्रकार के कार्यों में सफलता हासिल करते हैं, दक्षता हासिल करते हैं।
मान सम्मान बढ़ता है, जीवन में आ रही सारी परेशानियां, दुख आसानी से दूर हो जाते हैं। तो आपको ये उपाय जरूर करने हैं। आने वाला साल आपके लिए इसलिए बहुत ही शुभ रहे। साथ ही प्रत्येक बार के हिसाब से, जैसे सोमवार है तो सोमवार के दिन आपको क्या करना है, संभव हो सके तो सफ़ेद चीज़ का दान करें। साथ ही भगवान शिव का गाय के दूध से अभिषेक करें। मंगलवार है तो हनुमान जी के चोले प्रारंभ कर दें। संकल्प पूर्वक कोई भी उपाय कर रहे हैं तो आपको संकल्प जरूर करना है। पुत्र प्राप्ति नहीं हो पा रही है, या पुत्री चाहते हैं या धन चाहते हैं, शरीर में कोई परेशानी है, तो अगर आप उपाय करते हैं तो योग ज़्यादा अच्छे बन जाते हैं। कर्म करने से इंसान का भाग्य बदलता है। तो 2023 में भी आपको यही उपाय करने हैं, 2024 में भी करें, जिससे आपके प्रत्येक साल बहुत ही शुभ रहे। जो साल जा चुका है उसके बारे में आपको विचारना नहीं है, आने वाले समय के लिए आपको सावधान रहता है। प्रतिदिन एक दीपक पितरों के नाम का और एक दीपक देवों के नाम का, यानी आपके जो इष्ट देवता हैं, आप भगवान शिव की पूजा करते हैं, भगवान विष्णु की पूजा करते हैं, तो आपको एक दीपक उनके सामने जलाना है। साथ ही एक दीपक आप पितरों के नाम से जरूर जलाएं, इससे आपको विशेष लाभ मिलेगा। जब सूर्यदेव की आप आराधना कर रहे हो, जल दे रहे हो, तो ध्यान देना है कि जो जल की धारा होती है उसमें होकर के सूर्यदेव को दर्शन करने हैं आपके। अगर सूर्यदेव को अर्घ देते हैं, उसमें दर्शन करते हैं, तो शरीर निरोग रहता है और आ रही सारी परेशानियां दूर हो जाती हैं। तो दोस्तों ये था 2023 का rashifal। आने वाले साल में ये राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहेंगी। साथ ही आपको ये उपाय भी करने हैं, जो उपाय बताएं, इससे जीवन में आपके उजाला ही उजाला रहे, हर प्रकार की मनोकामना पूरी हो। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें।